हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल भी जरूर सिलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और चैनल है FREE Stock Market Classes करके, आप चाहो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे बहुत सारे लोगों के रिक्वेस्ट भी आते रहते थे, सर रशिया वर्सेस यूक्रेन से रिलेटेड अभी के लेटेस्ट अपडेट क्या चल रही है, इससे रिलेटेड भी थोड़ा वीडियो बना दीजिए, बहुत दिन हो गए आपने इससे रिलेटेड वीडियो नहीं बनाए। देखिए दोस्तों, यूजुअली हम लोग स्टॉक मार्केट से रिलेटेड बातें, मतलब अगर कोई इंपॉर्टेंट रहेंगे तो ही मैं वीडियो में कवर करता हूँ। एंड अभी तक जितना भी डेटा था रशिया वर्सेस यूक्रेन में, राइट, वो जियोपॉलिटिकली जो चीज़ें चलती रहती है उसी के हिसाब से था, मतलब स्टॉक मार्केट के उस रिलेटेड जो ऐसा कोई फ्रेश न्यूज़ हम लोगों को फिलहाल तो देखने को नहीं मिल रहा था, इसलिए कोई भी अब वीडियो मैंने अपलोड नहीं किया था। पर दोस्तों अभी की अगर हम लोग बात करें, यस, रशिया वर्सेस यूक्रेन से रिलेटेड एक बड़ा अपडेट सामने आ रहा है, पुतिन की ओर से अपडेट सामने आ रहा है। एंड पुतिन की ओर से अपडेट आएगा तो आप लोगों को पता है कि एक्सट्रीमली गुड और एक्सट्रीमली बैड ऐसा ही कुछ हो सकता है। तो दोस्तों फिलहाल पुतिन तो पीछे हटने के लिए तैयार है नहीं, सो आप पकड़ कर चल सकते हो। यस, यहाँ पे मतलब जो खबरें आ रही है, मतलब आप बोल सकते हैं पुतिन ने ऑलमोस्ट धमकी दी है यहाँ पे, किससे रिलेटेड, वॉर से रिलेटेड तो चीज़ें ऑलरेडी चालू है, WORLD WAR जैसी भी चीज़ें वो अभी यहाँ पे बोलना स्टार्ट कर चुके हैं। ये मैं अपने मन की बात नहीं कह रहा हूँ, इसके पीछे का लॉजिक क्या है, रीज़न क्या है, वो अभी आप लोगों को पता चल जाएगा। अभी आप लोगों को पता है यूक्रेन एंड रशिया के बीच में फाइटिंग चालू है एंड यूक्रेन ईजिली तो हार मानने वाला है नहीं। आप देख सकते हो दस दिन से भी ज़्यादा वॉर को यहाँ पे हो चुके हैं और जितना ज़्यादा टाइम यहाँ पे चलता रहेगा, आप सभी लोगों को पता है कि सबसे ज़्यादा डैमेज किसको होने वाला है, रशिया को। इकोनॉमिकली तो रशिया की हालत क्या है वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं कि मतलब कितने ज़्यादा सैंक्शंस लगे हैं, इकोनॉमिकली पूरी तरीके से रशिया टूट चुका है दोस्तों। मतलब यूक्रेन जीतकर भी क्या मिलने वाला है ये पुतिन को अभी समझ में नहीं आने वाला है, क्योंकि ऑलमोस्ट देखा गया तो स्टॉक मार्केट बर्बाद, राइट, उनकी करेंसी की बात करें तो वो बर्बाद, राइट, जो भी उनके जो इंटरनेशनल ट्रेड्स चलते थे, डील्स चलते थे, वो सब कुछ कैंसिल हो गए हैं, रेस्ट्रिक्शंस आ चुके हैं। बड़ी-बड़ी दिग्गज कंपनियां जो रशिया के साथ बिजनेस करती थी उन्होंने अपने बिजनेस के नाते तोड़ दिए हैं। तो इसके चलते क्या हो गया दोस्तों, अभी मिस्टर पुतिन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुका है और उन्हें कहा है, देखिए अभी तो ये वॉर चल रहा था क्योंकि यूक्रेन एंड रशिया के बीच में चल रहा है वो वॉर है, बट अभी उन्होंने WORLD WAR की भी यहाँ पे चेतावनी दी है। और ऐसा क्यों, देखिए उन्होंने कहा है कि ये जो इकोनॉमिक सैंक्शंस आप लोगों ने यहाँ पे लगाए हैं, ये पुतिन ने एक बार इसके पहले भी बोला था कि अगर आप हमारे ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शन लगाते हो, it's nothing but declaration of war itself. और यही चीज़ हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है। बट फिर भी आप लोगों ने देखा कि बहुत सारे कंट्रीज़ ने इकोनॉमिकली सैंक्शंस उनके ऊपर लगाए हैं, बट अभी तक तो उन्होंने उस तरीके का कोई भी एक्शन लिया नहीं है। बट पुतिन ने अभी एक और सबसे बड़ी हाईएस्ट लेवल की वार्निंग उन्होंने जारी की है कि उन्होंने कहा है कि अगर ऐसा होता है तो फिर हम लोग इसको डिक्लेरेशन ऑफ वॉर यहाँ पे बोल ही देंगे, और अगर हमारे ऊपर अगर कोई अटैक होता है तो फिर इसकी जिम्मेदारी जो कंट्री हमारे ऊपर अटैक करेगी उसको यहाँ पे फेस करना पड़ेगा। अभी आप बोलोगे सर एग्जैक्टली क्या बोलने की कोशिश कर रहे हो, तो चलो आ जाते हैं दोस्तों यहाँ पे मेन मुद्दे की बात के ऊपर, एंड वो है दोस्तों no fly zone. Yes, no fly zone ये शब्द आप लोगों ने बहुत ही ज़्यादा अभी सुना होगा, देखा होगा। ये क्या है, क्या NO FLY ZONE? बहुत ही सिंपल है, समझ में आता है कि एक ऐसा क्षेत्र जहाँ पे आप लोग उड़ान नहीं भर सकते। सो दोस्तों यहाँ पे यूक्रेन अगर हम लोग बात करें तो नाटो को यहाँ पे क्या कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है कि आप यूक्रेन के इसमें NO FLY ZONE का ऐलान कर दीजिए। अगर ये NO FLY ZONE का ऐलान अगर नाटो कर देता है, राइट, यूक्रेन तो बोल ही देगा बट नाटो ने करना चाहिए। अगर नाटो कर देता है NO FLY ZONE Ukraine के इसमें, मतलब क्या होगा कि नाटो के जो एयरफोर्स है, आप बोल सकते हो, मतलब जो अलग अलग कंट्री से रिलेटेड, वो यहाँ पे क्या करेगी, उस जो एयर जोन रहेगी उसकी सुरक्षा करेगी। And in the case Russia के वहाँ पे कोई भी फाइटर जेट्स आते हैं सो डेफिनेटली वो उनके ऊपर अटैक कर सकते हैं। एंड अगर रशिया ने यही कहा है कि अगर आप ये NO FLY ZONE करते हो, नाटो को ही वार्निंग दी है, एंड अगर हमारे जो जितने भी प्लेन्स जाने वाले हैं यहाँ पे अटैक करने के लिए, उन्होंने साफ साफ कहा है कि अभी हम लोग हेवी बम्बार्डिंग करने वाले, इसलिए यूक्रेन ने यहाँ पे क्या किया है, रिक्वेस्ट किया है नाटो को कि प्लीज़ आप NO FLY ZONE जितना जल्द हो सके यहाँ पे लगा दीजिए, वरना यहाँ पे रशिया, पुतिन ने ही बोल दिया है कि अभी हम लोग बहुत ही संभाल संभाल कर बम्बार्डिंग कर रहे थे क्योंकि सिविलियन थे, अभी कोई हम लोग देखेंगे नहीं, अभी बहुत ही ज़ोरदार बम्बार्डिंग के लिए तैयार रहना यहाँ पे। इसलिए यूक्रेन रिक्वेस्ट कर रहा है नाटो के पास कि NO FLY ZONE यहाँ पे लगाया जाए, एंड अगर यहाँ पे रशिया के कोई भी प्लेन आते हैं तो आपकी एयरफोर्स जो है नाटो की, तो उनके ऊपर आप लोग यहाँ पे जवाब दीजिए। तो रशिया ने यही कहा है कि अगर हमारे बीच में अगर कोई आ जाता है यूक्रेन और इसके, तो हम लोग इसको डिक्लेरेशन ऑफ वॉर ही यहाँ पे समझेंगे। ये देखिए आपको शब्द यहाँ पे मिल जाएंगे। पुतिन ने भी सबसे पहले तो उन्होंने यही कहा है कि NO FLY ZONE को वार्निंग ही दे दी है यहाँ पे, एंड जो वेस्टर्न सैंक्शंस भी इनको ऊपर लगाए जा चुके हैं वे भी हम कह सकते हैं डिक्लेरेशन ऑफ वॉर के तहत ही इसको माना जा रहा है। सो रशिया के ऊपर अगर आप इकोनॉमिक सैंक्शन भी लगा रहे हैं तो पुतिन यही कह रहे हैं कि आप हमारे वॉर के ही हिसाब से ये सारी चीज़ें यहाँ पे कर रहे हो, इसके कॉन्सिक्वेंसेस आपको फेस करने पड़ेंगे। सो स्थिति मतलब बोलते हैं ना बहुत ही वर्स्ट होती हुई देखने को हम लोग को यहाँ पे मिल रही है। एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि कोई भी हम लोग को पीछे हटते हुए देखने को नहीं मिल रहा है। मतलब अगर हम लोग यहाँ पे जेलेंस्की की अगर बात करें, यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट है, वो आप लोगों ने देखा होगा उन्हीं ने जो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस या फिर जो उनका जो वो भी वीडियो रहता है वो कभी भी अपलोड कर देते हैं, तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि उन्होंने ये भी कहा है कि फॉरेन फाइटर्स भी यहाँ पे यूक्रेन में अराव मतलब यहाँ पे पहुँच चुके हैं यूक्रेन के आज़ादी को बचाने के लिए। यहाँ पे मतलब आप सब लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि अलग अलग कंट्रीज़ है वहाँ पे, यूरोपियन कंट्रीज़ है, वेस्टर्न कंट्रीज़ है, उन्होंने कहा है कि देखिए डायरेक्टली हम लोग तो कोई यूक्रेन की मदद यहाँ पे नहीं करेंगे, बट वॉलेंटरीली कोई अगर जाना चाहता है खुद के मन के हिसाब से यूक्रेन के आर्मी में यहाँ पे रशिया के अगेंस्ट लड़ना चाहते हो तो आप जा सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है समवेयर अराउंड, ये कोई मुझे पता तो नहीं, आप इंटरनेट के ऊपर ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हो, ऑथेंटिक सोर्सेज बहुत रहते हैं। पंद्रह हज़ार से ज़्यादा लोग दोस्तों यहाँ पे यूक्रेन के साथ यहाँ पे फॉरेन आर्मी आप बोल सकते हो, यहाँ पे जो वॉलेंटरली खुद से ही यहाँ पे वो जुड़ चुके हैं। जापान से है, कोई अमेरिका से है, कोई फ्रांस से है, कोई जर्मनी से है, कोई पोलैंड से है, कोई हॉलैंड से है, ऐसे बहुत सारी जगह से पंद्रह हज़ार से भी ज़्यादा लोग यहाँ पे जुड़ चुके हैं, जिन्होंने कहा हम लोग यूक्रेन के आर्मी के साथ खड़े रह के रशिया का यहाँ पे फाइट करेंगे, उनके अगेंस्ट फाइट करेंगे। सो आप देख सकते हैं जितना ये लंबा वॉर चलेगा दोस्तों, आपको पता है कि स्टॉक मार्केट को रीज़न चाहिए रहता है एंड क्रूड ऑयल उतना ही हम लोग को महंगा होते चला जाएगा, तो इकोनॉमिकली डैमेज बहुत ही ज़्यादा अभी हम लोग को झेलने को यहाँ पे मिलने वाला है। इनका खुद के तो बाजार की पूरी तरीके से बैंड बच चुकी है, इनका बाजार तो अभी बंद ही रखना समझदारी आप सब लोगों को पता है, वरना तो हालत ही यहाँ पे ख़राब हो जाएगी। बट प्रॉब्लम ये हो गया है कि दुनिया भर के जितने भी बाजार चल रहे हैं उनमें हम लोग को लगातार यहाँ पे बिकवाली देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नो डाउट ये एक्सटर्नल इशू है, इसके चलते देखा गया तो पैनिक तो रहेगा, बट उस लेवल का पैनिक होना नहीं चाहिए। यूरोपियन कंट्रीज की तो धज्जियाँ उड़ चुकी है, चार परसेंट, साढ़े चार परसेंट, मतलब जब मार्केट चालू था तब की मैं बात कर रहा हूँ, साढ़े तीन परसेंट, फ्रांस पाँच परसेंट। आप देख सकते हैं क्यों, क्योंकि ये नाटो के सदस्य है, राइट, पार्ट है, तो इस इनके ऊपर भी सबसे ज़्यादा खतरा है, राइट। तो इंडिया तो इससे दूर ही है, इंडिया ने तो एब्सटेन ही किया था वोटिंग के मामले में भी, पर हम कह सकते हैं ये जितने भी यूरोपियन कंट्रीज है उनमें भी बहुत सारे इन्वेस्टर हम कह सकते हैं यहाँ पे डरे हुए हैं कि नाटो यहाँ पे क्या फैसला लेगा। मुझे तो नहीं लगता कि नाटो करना चाहता था तो वो पहले ही कर लेता यहाँ पे, एंड NO FLY ZONE से रिलेटेड नाटो यहाँ पे इतनी बड़ा कदम उठाएगा तो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट यहाँ पे लग रहा है। अगर वो ऐसा करते हैं तो वॉर बहुत ही ज़्यादा ब्रूटल वे में हम लोग को आगे बढ़ते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है। अभी तक जैसे मैंने आप लोगों को बताया है कि ये फाइट हम लोग को यूक्रेन एंड रशिया के बीच में ही सोनली लड़ती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है, एंड अभी तक कोई भी थर्ड कंट्री इसमें इन्वॉल्व नहीं है, तब तक तो WORLD WAR से हम लोग दूर है। बट फिलहाल हम लोग कह सकते हैं जिस तरीके का डिमांड यहाँ पे किया जा रहा है, यूक्रेन बार बार डिमांड कर रहा है कि रशिया अभी बहुत ही हेवीली बम्बार्डिंग करेगा तो NO FLY ZONE को यहाँ पे लगाया जाए, एंड रशिया ने यही कहा है कि NO FLY ZONE लगाओगे मतलब आप हमारे साथ वॉर लड़ना चाहते हो, यही हम लोग समझेंगे। तो इसके कॉन्फिस जो भी कॉन्फिक कॉन्सिक्वेंसेज जो रहेंगे उनको फेस करने के लिए आप लोगों ने यहाँ पे तैयार रहना चाहिए। सो अभी देखना पड़ेगा कि यहाँ पे आगे जाके मतलब आगे जाके अभी क्या होता है यहाँ पे, क्योंकि ये तो हमारे हाथ में नहीं है, पूरा न्यूज़ बेस के ऊपर बाजार यहाँ पे चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इसीलिए मैंने आप लोगों को जैसे आप लोगों को बताया यहाँ पे कि जो भी इंपॉर्टेंट बातें आएगी जो कि स्टॉक मार्केट में एक्चुअल में कोई इंपैक्ट करवा सकती है, ज़्यादातर करके जैसे मैंने कहा कि एक ही न्यूज़ ऐसी रहेगी कि अगर वो वॉर रुक जाता है तो वो बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ रहेगी, वरना डेली बेसिस के ऊपर नेगेटिव ही न्यूज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकती है, जिसके चलते बाजार में प्रेशर हम लोग को और भी गहरा होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। मैं अगेन कहना चाहूँगा, मैं इस इन्वे-, इस अपॉर्चुनिटी का यहाँ पे फ़ायदा उठा रहा हूँ, मैं यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहा हूँ, जितनी भी मेरी कैपेसिटी है मैं थोड़ा-थोड़ा क्वांटिटी यहाँ पे ज़रूर ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो इशू है वो वेस्टर्न कंट्रीज़ के और हम लोग को ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर हम लोग इंडिया की बात करें, इंडिया तो बहुत दूर है एंड डायरेक्टली तो इंडिया का कोई भी एज सच इन्वॉल्वमेंट तो देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। सो, इसके पहले भी ऐसी चीज़ें यहाँ पे हुई थी, उसके बाद माहौल वापस हम लोग को शांत होते हुए देखने को मिला था। तो इसके चलते हम लोग ज़रूर कह सकते हैं स्टॉक मार्केट के हिसाब से आप चाहो तो इस चीज़ का फ़ायदा आप लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए अच्छे स्टॉक्स में ज़रूर यहाँ पे फ़ायदा उठा सकते हो। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये टॉपिक पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। एंड demat अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपका नाम और कौन सा अकाउंट ओपन किया है जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो पच्चीस वीडियो की जो लिस्ट है वो बिल्कुल आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।